नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का BHU पाठशाला के इस ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म में। मैं हूं आदित्य सिंह। जैसा कि आप सभी को पता है कि ये Top 700 MCQs की एक सीरीज चल रही है, जिसका ये थर्ड वीडियो लेक्चर होगा। आपको स्क्रीन पे दिख भी रहा होगा कि ये थर्ड वीडियो लेक्चर है। इससे पहले दो वीडियो लेक्चर जा चुका है, जो कि मुझे आशा ही नहीं पूर्ण विश्वास है कि आप सभी देख चुके होंगे और देख करके बेहतर तरीके से नोट्स भी बना रहे होंगे। आपको पता है ये जो सीरीज़ चल रही है वो बिल्कुल बाइलिंगुअल सीरीज़ चल रही है, हिंदी और इंग्लिश में दोनों कह सकते हैं भाषाओं में यहाँ पे चीज़ें आपको डील करी जा रही हैं, जो भी क्वेश्चंस हैं, जो भी एक्सप्लेनेशन है, और उसी के साथ साथ इसका फ्री पीडीएफ भी आपको प्रोवाइड कराया जा रहा है। तो चलिए विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम हम इसको स्टार्ट करेंगे। उससे पहले मैंने लास्ट लेक्चर में कुछ आपसे क्वेश्चन पूछे थे, जैसे जियोमॉर्फोलॉजी क्या होती है, जिसे हम हिंदी में भू आकृति विज्ञान कहते हैं। तो आप सबने बहुत अच्छा आंसर दिया था कि जियोमॉर्फोलॉजी जो है वो लैंडफॉर्म्स की स्टडी को कहते हैं। जिन लोगों भी ने आंसर दिया बहुत अच्छा आंसर दिया था। इसी के साथ साथ मैंने ये पूछा था कि अर्जेंटीना की फर्स्ट ऐसी कौन सी फीमेल ट्रांसजेंडर है जिन्होंने फुटबॉल चैम्पियनशिप में पार्टिसिपेट किया था, यहाँ पे वहाँ पे फुटबॉल खेला था। तो उसका जो आंसर था वो मारा गोमेज, जिन लोगों ने भी बताया बहुत अच्छा आंसर किया है। मैंने देखा भी बहुत सारे लोगों ने बहुत अच्छा आंसर किया हुआ था। और इसी के साथ साथ मैंने आपसे असम के गवर्नर के बारे में पूछा था कि असम के वर्तमान में राज्यपाल कौन हैं। तो जिन लोगों ने भी जगदीश मुखी जी को बताया है वो बिल्कुल सही बताया है। तो आप लोग बहुत अच्छा कर रहे हैं, बस मैं आशा करता हूँ और उम्मीद है, मुझे पूर्ण विश्वास है कि आप आगे भी ऐसा ही करेंगे। तो चलिए आज के अपने पहले प्रश्न की ओर चलते हैं। आपको पता होगा हम पर वीडियो ट्वेंटी क्वेश्चंस को डील कर रहे हैं, तो हमने ऑलरेडी दो वीडियो में चालीस क्वेश्चन डील कर चुके हैं। तो हम आगे आज इकतालीसवें प्रश्न यानी फोर्टी फर्स्ट क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। देखिए हमारा प्रश्न कह रहा है कि which state government has unveiled a Braille version of Indian constitution. और मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि आज का ये जो वीडियो लेक्चर है ये पर्टिकुलरली करंट अफेयर्स पे फोकस्ड है बिल्कुल। तो आप करंट अफेयर्स के लिए परेशान रहते हैं हमेशा, क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है, और एक सामान्य सी बात होती है, जिज्ञासाएँ होती है। तो आप इसको बिल्कुल शांत कर कर शांत दिमाग से क्वेश्चंस को देखिए, शांत मन से पढ़िए और जो भी क्वेश्चंस के आंसर आ रहे हैं वो आंसर बताने का प्रयास करिए, और जो नहीं आ रहे हैं उनको नोट करिए और ध्यान से उनको समझिए और याद रखिए। तो देखते हैं क्वेश्चन क्या कह रहा है कि which state government has unveiled a Braille version of Indian constitution. किस राज्य सरकार ने भारतीय संविधान के एक ब्रेल संस्करण का अनावरण किया है। आप सभी को पता होगा जो भी लोग देख नहीं पाते हैं, जिन्हें हम दिव्या दिव्यांग कहते हैं, जिनको आंखों से दिखाई नहीं देता है, उनके लिए एक पद्धति है ब्रेल सिस्टम, जिसकी कह सकते हैं कि इन्वेंटर कौन थे, तो वो थे लुइस ब्रेल। ठीक है, अब ये देखिए, अब ऐसे तरीके के भारतीय संविधान के एक संस्करण का अनावरण जो है वो किसने किया है, तो वो कौन किसने किया है, मतलब किस राज्य ने किया है, किस राज्य सरकार ने किया है, तो उसका जो एग्जैक्ट आंसर होगा वो क्या होगा आपका, महाराष्ट्र। ठीक है, किस राज्य सरकार ने किया है, तो वो महाराष्ट्र ने किया है। अब देखिए महाराष्ट्र के वर्तमान में सीएम कौन है, मैंने पहले के वीडियोज़ में वो बताया हुआ है, उद्धव ठाकरे जी हैं। कौन है? उद्धव ठाकरे जी हैं। इसी के साथ साथ वहाँ के गवर्नर कौन हैं? तो गवर्नर हैं बी एस के भगत सिंह कोश्यारी, ठीक है, भगत सिंह कोश्यारी। शॉर्ट फॉर्म में आप इन्हें ऐसे करके याद रख सकते हैं। अब अगले कुछ और ऑप्शन है उत्तर प्रदेश के कौन है, आप सबको पता है योगी आदित्यनाथ जी यहाँ के वर्तमान में सीएम हैं, यानी कि मुख्यमंत्री हैं। और यहाँ के गवर्नर कौन है वर्तमान में, तो वह आनंदीबेन पटेल जी। और असम की बात करी जाए तो असम के लास्ट वीडियो में ही चर्चा हुई थी, असम के वर्तमान में कौन मुख्यमंत्री हैं, हेमंत शर्मा, हेमंत विश्व शर्मा हैं। और जो वहाँ के गवर्नर हैं, आप सबने बहुत अच्छा बताया था, जगदीश मुखी जी वहाँ के क्या हैं, गवर्नर हैं, ठीक है। और तमिलनाडु की बात की जाए तो तमिलनाडु के वर्तमान में चीफ मिनिस्टर कौन है, तो वो हैं स्टालिन, एम के स्टालिन जी। और साथ ही साथ वहाँ के गवर्नर कौन है, तो बी एल पी, ठीक है, बी एल पी, ठीक है, बनवारी लाल पुरोहित, ठीक है, बनवारी लाल पुरोहित, पुरोहित जो हैं वहाँ के वर्तमान में गवर्नर हैं। तो इस स्लाइड से सारे फैक्ट्स आपको क्लियर हो गए। अब हम अपने अगले स्लाइड पर चलते हैं। Which country has scrapped the death penalty, हमसे प्रश्न ये पूछ रहा है कि किस देश ने मौत की सज़ा को ख़त्म कर दिया है। अब इसका एग्जैक्ट आंसर क्या है, जापान है, क्या वो कजाकिस्तान है, क्या वो अफगानिस्तान है, क्या वो ब्राज़ील है? तो जो इसका एग्जैक्ट आंसर है वो क्या है आपका, कजाकिस्तान, ठीक है। अब देखिए कजाकिस्तान की राजधानी कहाँ है, तो कजाकिस्तान की राजधानी है नूर सुल्तान, ठीक है, नूर सुल्तान जो है वहाँ की राजधानी है। और यहाँ की जो करेंसी है यानी मुद्रा है वो क्या है आपकी, कजाकिस्तानी टैंग, ठीक है, कजाकिस्तानी टैंग, इसे तंगे भी हिंदी में कुछ लोग बोलते हैं। इसकी करेक्ट स्पेलिंग है आपकी टी एन जी ई, ठीक है, टी ए एन जी ई जो इसकी एग्जैक्ट स्पेलिंग है, कजाकिस्तानी टेंगे, ठीक है, ये यहाँ की करेंसी है। और इसी के साथ साथ जापान के बारे में बात करें तो जापान की हमने काफ़ी सारे डिस्कस किए चीज़ें कि जापान की जो कैपिटल है वो आपकी टोक्यो है। टोक्यो में वर्तमान में ओलंपिक भी जी चल रहा है। और जैसे मैंने देखिए अभी मेरे से वर्ड निकल के जीतने की बात, तो वहाँ पे आप सबको पता होगा कि मीराबाई चानू जी ने जो है वो एक सिल्वर मेडल भी जीता हुआ है। तो ये हमारे देश के लिए बहुत ही गर्व की बात है और एक्साइटमेंट की बात है हमारे लिए। तो चलिए, एक बहुत प्राउड मोमेंट है हमारे लिए। हम अपने अगले पॉइंट को डिस्कस करते हैं। देखिए ये अच्छा, इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन आप मुझे बताइए कि मीराबाई चानू जी जो हैं वो किस खेल से संबंधित है, आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। तो देखिए जापान के बारे में हम डिस्कस कर रहे थे, तो जापान की जो कैपिटल है वो टोक्यो है और यहाँ की जो करेंसी है वो क्या आपकी येन है, ठीक है, करेंसी क्या है आपकी येन है, ये आपको बिल्कुल क्लियर होना चाहिए। अब आगे चलते हैं, कजाकिस्तान के बारे में हमने डिस्कस कर लिया, जापान को देख लिया। अफगानिस्तान के बारे में डिस्कस करें तो अफगानिस्तान की जो राजधानी है वो काबुल में है, ठीक है, कहाँ पे है, काबुल में यहाँ की राजधानी है। और इसी के साथ साथ यहाँ की जो करेंसी है वो क्या है, अफ़गान अफ़गानी, ठीक है, अफ़गान अफ़गानी यहाँ की करेंसी या मुद्रा है। ब्राज़ील की बात करें, हमने पिछले वीडियो में भी डिस्कस किया हुआ है ब्राज़ील के बारे में, तो ब्राज़ील की जो कैपिटल है वो ब्राज़ीलिया है और यहाँ के जो करेंसी है वो क्या है, ब्राज़ीलियन रियाल, ठीक है, ब्राज़ीलियन रियल है, ठीक है, ब्राज़ीलियन रियल, उसकी स्पेलिंग ये होगी आपकी आर ई ए एल, ठीक है, ब्राज़ीलियन और उसके बाद रियल, ये इसकी स्पेलिंग होगी, ठीक है। ये आपको बिल्कुल फैक्ट क्लियर होना चाहिए। तो आइए आगे चलते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। हमारा अगला क्वेश्चन है, in which state India's first lithium refinery will be set up. Bharat की पहली लिथियम रिफाइनरी किस राज्य में स्थापित की जाएगी, ये आपसे प्रश्न पूछा जा रहा है। गुजरात, उत्तर प्रदेश, तमिलनाडु या कर्नाटका। तो इसका जो एग्जैक्ट आंसर है वो करेक्ट आंसर क्या होगा आपका, गुजरात में ये स्थापित किया जाएगा। अब गुजरात से रिलेटेड फैक्ट देख लेते हैं कि गुजरात के मुख्यमंत्री कौन है, विजय रूपानी जी। हमने लास्ट वीडियो में डिस्कस किया हुआ है, विजय रूपानी जी हैं यहाँ के। और यहाँ के गवर्नर कौन है, तो गवर्नर हैं आपके आचार्य देवव्रत जी, ठीक है, आचार्य देवव्रत जी, ए डी आप शॉर्ट फॉर्म में याद रख सकते हैं। और इसी के साथ साथ यहाँ पे ये भी आपको जानना ज़रूरी होगा कि जो गुजरात राज्य है यहाँ पे सबसे ज़्यादा कोस्ट लाइन है, यानी कि कहें अगर largest coast line state of India, तो ये क्या हो जाएगा आपका, गुजरात हो जाएगा। लगभग 1600 किलोमीटर के आसपास की इसकी कोस्ट लाइन एरिया है। और टोटल भारत की अगर कोस्ट लाइन एरिया की बात करें तो वो कितना है, आपको पता होगा पचहत्तर सौ यानी seven thousand five hundred sixteen point six kilometres, ठीक है, ये आपको पता होगा। अब इसमें बाइफर्केट करें कि इसमें कितना जो है वो मेन आइसलैंड मेन लैंड का है और कितना जो है आइसलैंड का है, तो अगर हम इसमें बात करें तो ये आपको पाँच हज़ार यानी five thousand four hundred twenty two, ये इतना जो है ये क्या है, मेन लैंड का है। और जो आपका दो हज़ार चौरानवे है यानी टू थाउजेंड नाइन्टी फोर, ये किसका है, ये ये आइसलैंड का है, ठीक है, आइसलैंड कोस्टल एरियाज का की ये सॉरी कोस्ट लाइन है, ठीक है। ये किलोमीटर जो है आपका किसका है, ये ये आपका आइसलैंड के कोस्टल लाइन का है। तो ये भी फैक्ट्स आपको पता होना चाहिए। अब कुछ और भी ऑप्शन हमें दिख रहा है, उससे रिलेटेड फैक्ट्स देख लेते हैं। यहाँ पर उत्तर प्रदेश के बारे में अभी हमने डिस्कस किया, तमिलनाडु के बारे में डिस्कस किया, कर्नाटका से रिलेटेड फैक्ट्स देख लेते हैं। कर्नाटका के जो गवर्नर हैं वो कौन है, थावर चंद गहलोत जी। और कर्नाटका की राजधानी आप सबको पता होगा कि जिसे हिंदी में कर्नाटक बोलते हैं, उसकी राजधानी कहाँ है, बेंगलुरु, ठीक है। अब देखिए यहाँ के वर्तमान में अभी तक के बात करें, आज ये आपका डेट है 26 जुलाई, अभी तक सुबह साढ़े नौ बजे तक मुख्यमंत्री कौन है, बी एस येदियुरप्पा जी। मैं टाइम और डेट इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि चांसेस are there कि मीडिया रिपोर्ट्स के अकॉर्डिंग ये पता चल रहा है कि बी एस येदियुरप्पा जी रिजाइग्नेशन भी दे सकते हैं। अगर रिजाइग्नेशन नहीं देते हैं, क्या वस्तुस्थिति क्या कंडीशन रहती है, उसको हम अगले लेक्चर में ज़रूर कवर करेंगे। तो आप सब भी इस मीडिया जो खबर आ रही है इस मीडिया रिपोर्ट पे बिल्कुल नज़र बना के रखेंगे, क्योंकि ऐसे ही क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं। आइए चलते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। हमारा अगला प्रश्न है, who has been appointed as the new chairman of railway board. सबसे सामान्य भाषा में अगर कहें कि हाल ही में किस रेलवे बोर्ड आ, किसे जो है वो रेलवे बोर्ड का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है या चुना गया है, यशवर्धन सिन्हा, विशाल शर्मा, सुनीत शर्मा के गोपाल कृष्णन। तो जो इसका एग्जैक्ट आंसर है वो क्या आपका सुमित शर्मा को जो है वो रेलवे बोर्ड का नया अध्यक्ष बनाया गया है या चेयरमैन बनाया गया है। अब ये जान लीजिए आप, यस देखिए अब रेलवे बोर्ड से कुछ रिलेटेड फैक्ट्स देख लेते हैं। उससे पहले रेलवे से देख लेते हैं। आप सबको पता होगा रेलवे की शुरुआत कब हुई थी, तो रेलवे की शुरुआत आपकी होती है 16 अप्रैल, कब होती है? 16 अप्रैल 1853 को होती है। और कहाँ से कहाँ तक चली थी, तो ये बॉम्बे से ठाणे तक चली थी, ठीक है, बॉम्बे टू ठाणे तक ये ट्रेन आपकी चली थी। अब देखिए आप किलोमीटर्स कितना था ये मुझे आप कमेंट बॉक्स में बताएंगे, ये आपका बताना बिल्कुल लाजमी है, ऐसे क्वेश्चन आपको हमसे मुझे आपसे पूछने चाहिए। अब आगे चलते हैं। अब ये आपको जानना ज़रूरी है कि उस टाइम पे जो है वो किसका काल था, कि लॉर्ड डलहौजी थे कि लॉर्ड कर्जन थे या फिर कौन थे उस समय में। तो यूँ कहें कि उस समय वायसराय की तो वो थे ही नहीं, लेकिन अट्ठारह सौ सत्तावन के बाद से वायसराय की पूरी कहानी आती है। तो आप मुझे ये बताएंगे, मैं आपको कंफ्यूज करता हूँ यहाँ पे कि उस समय में लॉर्ड डलहौजी जो है वो वायसराय थे या गवर्नर जनरल थे, क्योंकि देखिए एक मैं आपको हिंट दे देता हूँ कि अट्ठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद कुछ चेंजेस होते हैं और लॉर्ड कैनिंग उस टाइम पे जो है वो बाद में पहले कुछ और होते हैं और अट्ठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद कुछ और हो जाते हैं। तो मैंने इतने हिंट आपको दिए हैं, तो आपको कमेंट बॉक्स में ये भी लिखना है कि अट्ठारह सौ तिरपन में लॉर्ड डलहौजी थे तो क्या वो वायसराय थे या गवर्नर जनरल थे, ये आपको मुझे बताना था, या दोनों थे। मैंने आपको हिंट भी दिया हुआ है। ये सारे फैक्ट्स आपके क्लियर हुए। और उसी के साथ साथ अगर हम आगे बात करें तो वर्तमान में रेलवे मिनिस्टर कौन है, तो वर्तमान में रेलवे मिनिस्टर कौन है, पीयूष गोयल जी, ठीक है, पीयूष गोयल जी जो है हमारे वर्तमान में रेलवे मिनिस्टर हैं। अब अगर आगे डिस्कस करें रेलवे बोर्ड के बारे में, तो रेलवे बोर्ड के बारे में तो अगर चर्चा करें तो रेलवे बोर्ड की जो स्थापना होती है वो होती है मार्च 1905 में। कब होती है स्थापना इसकी? मार्च 1905 में जो है 1905 में इसकी इस्टेब्लिशमेंट आपकी होती है। It's clear. अब मुझे उम्मीद है चीज़ें आपको क्लियर हो गई होंगी। एक और ऑप्शन आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा, यशवर्धन सिन्हा जी का। तो यशवर्धन सिन्हा जी जो है वर्तमान में हमारे क्या है, वो चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर हैं, यानी कि मुख्य सूचना आयुक्त कहें तो एग्जैक्ट यही इसका हिंदी मीनिंग होगा, सी आई सी, ठीक है। क्या है ये हमारे वर्तमान में सी आई सी यानी कि चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर, मुख्य सूचना आयुक्त हैं। हम अपने अगले प्रश्न की तरफ चलेंगे। हमारा अगला प्रश्न है, recently World Bank fair 2021 has been inaugurated in which city. हाल ही में आयोजित वर्ल्ड बुक यानी कि किताब मेला की बात की जा रही है, ये हाल ही में आयोजित विश्व किताब मेला 2021 का उद्घाटन किस शहर में किया गया? तो इसका जो एग्जैक्ट आंसर है वो आपका है न्यू दिल्ली, यानी भारत की राजधानी नई दिल्ली में इसका उद्घाटन किया गया। और ये कब हुआ था, कब आयोजित हुआ था, तो ये आपका मार्च में आयोजित हुआ था। इसी वर्ष ये कब आयोजित हुआ था? मार्च में आयोजित हुआ था ये 6 से 9 मार्च तक, ठीक है, 6 से 9 मार्च 2021 को आयोजित हुआ था। और किसके द्वारा आयोजित किया गया था? तो नेशनल बुक ट्रस्ट के द्वारा आयोजित किया गया था। और भी कुछ संस्थाओं का सहयोग था, लेकिन प्रमुख रूप से कहें कि इसका आयोजन का जो जिम्मा था या रिस्पॉन्सिबिलिटी थी, ड्यूटी थी, वो नेशनल बुक ट्रस्ट की थी। आगे चलते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ और कुछ और भी फैक्ट्स आप जान सकते हैं। मुंबई को किस नाम से जाना जाता है, या यूँ कहें कि मुंबई में क्या है, गेटवे ऑफ इंडिया मुंबई में है कि क्या इंडिया गेट मुंबई में है, तो आप ये भी मुझे क्लियर करके बताएंगे। तो ये सारे फैक्ट्स मैं आपको इसलिए दे देता हूँ जनरली कि ताकि आपको कोई भी प्रॉब्लम ना हो और जिससे ज़्यादा से ज़्यादा इंटरेक्शन हो सके और हम और भी चीज़ों को यहाँ पे डिस्कस कर सकें। तो अगर सिंपली ऐसे कुछ आपको फैक्ट्स कंफ्यूज करने चाहिए ताकि जो है कंफ्यूज नहीं करना चाहिए। मेरे कहने के सिंपल से ये कि मैं आपकी क्लियरिटी देखना चाहता हूँ कि आप कितना जो है वो क्लियर जानते हैं और चीज़ों को अच्छे तरीके से समझ के याद रख पाते हैं। और इसी के साथ साथ यहाँ पे कोलकाता आपको दिया है, तो कोलकाता को किस नाम से जाना जाता है, तो कोलकाता को जो है वो सिटी ऑफ जॉय के नाम से जाना जाता है। और यहाँ पे आपको लखनऊ है, तो लखनऊ जो है वो उत्तर प्रदेश की राजधानी है। मुंबई आपको पता होगा वो महाराष्ट्र की राजधानी है। और कोलकाता कहाँ की राजधानी है, तो कलकत्ता जो है यानी सॉरी मैं कोलकाता जो है वो कहाँ की राजधानी है, तो वह है वेस्ट बंगाल की राजधानी। तो ये सारे फैक्ट्स आपको बिल्कुल क्लियर होने चाहिए। और जी वर्ल्ड बुक फेयर हुआ था, ये वर्चुअल हुआ था, ये भी आपको पता होना चाहिए। हम अपने अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, which country has launched its national app portal. अब ये बात करी जा रही कि B D A B D A double P S dot com. बात ये की जा रही है कि हाल ही में किस देश ने अपना राष्ट्रीय एप्लीकेशन पोर्टल लॉन्च किया था। तो आपको यहाँ पे ऑप्शन सॉरी ये जो क्वेश्चन है यहाँ पे बी डी आपको दिख रहा होगा, तो वहीं से आप कुछ क्लियर हो चुके होंगे। तो इसका जो एग्जैक्ट आंसर होगा वो क्या होगा, बांग्लादेश। ठीक है, इसका एग्जैक्ट आंसर क्या होगा, बांग्लादेश ने जो है वहाँ पे अपना एक राष्ट्रीय ऐप जो है वो लॉन्च किया है। और सबसे अच्छी बात यह है कि बीडी दिख रहा है तो आपको इसको शॉर्ट फॉर्म में आप बांग्लादेश यहाँ पे समझ जाएंगे। और बांग्लादेश के बारे में बात करें तो यहाँ की जो है वो राजधानी कहाँ है, ढाका है, आप सबको पता भी होगा। यहाँ की राजधानी कहाँ पे है, ढाका है। और यहाँ की जो मुद्रा है या फिर करेंसी है वो क्या आपका टका, ठीक है, करेंसी क्या आपका टका है, ये भी आपको पता होना चाहिए। वर्तमान में वहाँ की कह लें कि प्रधानमंत्री या फिर इंग्लिश में कहें प्राइम मिनिस्टर, तो वो कौन है, शेख हसीना जी हैं, ये भी आपको पता होना चाहिए। और मैंने पिछले वीडियो में ये भी डिस्कस किया हुआ है कि मैत्री सेतु की अभी हाल फिलहाल में उद्घाटन किया गया है, वो किस देश के साथ किया गया है, तो वो बांग्लादेश के साथ ही किया गया है। मैत्री सेतु जो है वो किस राज्य में है, तो वो किस राज्य में है, त्रिपुरा में, ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए। तो चलिए ये सारे फैक्ट्स हमारे क्लियर हुए। और भी कुछ ऑप्शन दिया हुआ है यहाँ पे, उनसे रिलेटेड फैक्ट्स देख लेते हैं। यहाँ पे आपको इंडिया की राजधानी और करेंसी सारी चीज़ें पता होंगी। इंडिया की राजधानी न्यू दिल्ली है और जो राष्ट्रीय मुद्रा है या फिर नेशनल करेंसी बोलें तो वो आपकी रुपया है, इंडियन रुपया कह लें, भारतीय मुद्रा रुपया यूँ कहें तो ज़्यादा बेहतर होगा। बोत्सवाना की बात करें तो बोत्सवाना की कैपिटल कहाँ पे है, तो इसका कैपिटल है गोबोरेन, ठीक है, इसका कैपिटल कहाँ पे है, गोबोरेन इसका कैपिटल है, गैबोरेन इसका कैपिटल है, ये भी आपको पता होना चाहिए। और इसी के साथ साथ ये जान के रखिए कि यहाँ की जो करेंसी है वो क्या है, बोत्सवाना पुला, ठीक है, यहाँ की जो मुद्रा क्या है वो बोत्सवाना होगा और उसी में आप आगे पुला जोड़ देंगे, ठीक है। तो ये आपका जो है वो एग्जैक्ट आंसर हो जाएगा कि जब पूछा जाए आपसे कि बोत्सवाना की करेंसी क्या है। ऑस्ट्रेलिया के बारे में बात करें तो ऑस्ट्रेलिया करेंसी मैंने आपको ऑलरेडी बताया हुआ है, इसका करेंसी जो है वो ऑस्ट्रेलियन डॉलर है। और यहाँ की राजधानी कहाँ पर है, कैनबरा है, ठीक है, राजधानी कहाँ पर है, क्या इसका कैनबरा आपकी इसकी राजधानी है। आगे चलते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। Which Indian state has Approved a law to give life imprisonment to food जो अडल्ट्रेटर्स हैं। कहने का मतलब ये है कि जो लोग मिलावट करते हैं, हाल ही में किस राज्य ने खाद्य पदार्थों में मिलावट करने वालों के लिए आजीवन कारावास का नियम बनाया है? यानी फूड अडल्ट्रेटर्स जो हैं उनके लिए किस राज्य ने जो है वो इम्प्रिजमेंट की बात की है, वो भी उम्र कैद की बात की है, ठीक है, यानी आजीवन कारावास की बात, लाइफ इम्प्रिजमेंट की बात की जा रही है। तो देखिए इसका जो एग्जैक्ट आंसर होगा वो आपका होगा मध्य प्रदेश, ठीक है। इसका एग्जैक्ट आंसर क्या है आपका? मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश के वर्तमान में सीएम कौन है? शिवराज सिंह चौहान है। एस एस सी आप ये ऐसे करके याद रख लीजिए शॉर्ट फॉर्म में, आपको क्लियर रहेगा, शिवराज सिंह चौहान। और यहाँ के लास्ट वीडियो मैंने बताया था गवर्नर कौन है? मंगू भाई पटेल, ठीक है। गवर्नर कौन है? मंगू भाई पटेल यहाँ के जो है वो गवर्नर है। मंगू भाई पटेल यहाँ के एम जी पी, मंगू भाई पटेल यहाँ के गवर्नर हैं, आपको ऐसे भी याद रख सकते हैं। उसके बाद कुछ और भी ऑप्शन दिए हुए हैं, उनसे रिलेटेड फैक्ट्स हम देख लेते हैं। कर्नाटका के बारे में मैंने ऑलरेडी डिस्कस किया आपसे, मध्य प्रदेश के बारे में डिस्कस हो चुका है, उत्तर प्रदेश भी हमने डिस्कस कर लिया, गुजरात भी ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं। तब हम अपने अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी एट क्वेश्चन कह रहा है recently Indian air force gifted elite three helicopter to which country. हाल ही में भारतीय वायुसेना ने किस देश को एलीट थ्री हेलीकॉप्टर गिफ्ट दिए हैं? मालदीव को दिया है, बांग्लादेश को दिया है, श्रीलंका को दिया है या नेपाल को दिया है? तो इसका जो एग्जैक्ट आंसर है वो फिर से बांग्लादेश है। बांग्लादेश को जो है भारतीय वायुसेना ने ये गिफ्ट दिया हुआ है। ये किस लिए गिफ्ट दिया हुआ है? क्योंकि आपको पता होगा 1971 में जब बांग्लादेश आज़ाद होता है तो उस समय भारतीय वायुसेना जो है वो इसी एयरक्राफ्ट को यूज़ करके वहाँ पे युद्ध जो है वो जीतती है कह लें, या इसका इस्तेमाल प्रमुख रूप से हुआ था। तो इस वजह से जो है उसको एज अ मेमोरी जो है इंडियन एयरफोर्स ने उसको गिफ्ट दिया है, ये आपको बिल्कुल पता होना चाहिए। और ये भी आप जान के रखिए कि ये जो हेलीकॉप्टर है वो बहुत ही मेमोरेबल है। आप सेंस में समझ गए होंगे कि 1971 के वॉर में इसको यूज़ भी करा गया था और उसी टाइम जो है वो उसकी कह सकते हैं कि बांग्लादेश बांग्लादेश जो है एक लिबरेट हुआ था, उसको मुक्ति मिली थी, उसको आज़ादी मिली थी। अब इसी के साथ साथ आप ये भी जान के रखिए कुछ और भी फैक्ट दिए गए हैं इससे रिलेटेड। एक और फैक्ट है हाल ही में करंट अफेयर्स से रिलेटेड कि जो 26 जनवरी की जो परेड हुई थी उसमें बांग्लादेश की आर्मी भी शामिल हुई थी। ये भी आपको जानना ज़रूरी है एज अ नॉलेज कि आपको ये ज्ञान रहे कि हो सकता है क्वेश्चन ऐसे पूछा जा सकता है और चांसेस हमेशा करंट अफेयर्स में ऐसे रहते हैं। और भी ऑप्शन दिए हुए हैं आपके, मालदीव दिया हुआ है आपका। तो देखिए जो मालदीव्स की आपकी राजधानी है वो कहाँ पे है, मैंने ऑलरेडी बता के रखा हुआ आपको, माले में है, ठीक है। इसकी कैपिटल माले में है। और इसका जो यूँ कहें कि करेंसी है तो वो क्या आपकी मालदीवियन रुपया है, ठीक है। आपको यहाँ पे मालदीवियन रुपया है यहाँ की, यहाँ की करेंसी, ठीक है। ये भी आपको जानना ज़रूरी है। और यहाँ पे देखिए रुफिया थोड़ा सा यहाँ पे आपको स्पेलिंग में थोड़ी सी वो दिखेगी, डिफरेंस दिखेगी, यूँ डिफरेंस दिखेगी। मैं आपको बताता हूँ डिफरेंस कैसा दिखेगा। ये आपको R U F I Y A A दिखेगा आपको, ठीक है। ये आपको थोड़ी सी आ, कह सकते हैं कि माल्डीवियन जो रुफी रुफिया बोलते हैं एक तरीके से, उसकी प्रोनाउंसिएशन ऐसे कुछ होना चाहिए। आगे चलते हैं, हमारा अगला क्वेश्चन है उससे पहले कुछ और भी फैक्ट्स हमसे छूट रहे हैं। यहाँ पे श्रीलंका के बारे में हम डिस्कस कर लेते हैं। तो कि श्रीलंका के बारे में अगर डिस्कस करें तो श्रीलंका की जो यूँ कहें कि राजधानी है तो उसकी जो एग्जीक्यूटिव और जुडिशियल राजधानी है वो कोलंबो में है, ठीक है, वो कोलंबो में है एग्जीक्यूटिव और जुडिशियल राजधानी। और जो उसकी लेजिस्लेटिव कैपिटल है वो कहाँ पे है? श्री जयवर्धने कोट्टे में है। कहाँ पे है? श्री जयवर्धने कोट्टे में उसकी लेजिस्लेटिव कैपिटल है। करेंसी इसकी आप मुझे बताएंगे, ठीक है, श्रीलंका की जो करेंसी है मुझे आप कमेंट बॉक्स में बताएंगे। तो आप सारे क्वेश्चन को याद रखिए, जो भी आपको क्वेश्चन दिया जा रहा है उसका आंसर आप जरूर कमेंट बॉक्स में करेंगे। नेपाल के बारे में बात करें, नेपाल की जो कैपिटल है वो काठमांडू में है और यहाँ की जो मुद्रा है वो नेपालीज रुपया है, ठीक है, यानी कि नेपालीज रुपी कह लीजिए इंग्लिश में या नेपाली रुपया हिंदी में कह सकते हैं आप। हम अपने अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Which country is joining as the sixth member of the Five Eyes network? हाल ही में फाइव आइज नेटवर्क के छठवें सदस्य के रूप में कौन सा देश शामिल हो रहा है? कहने का मतलब ये है कि जो फाइव आइज है, फाइव आइज क्या है ये जान लीजिए कि ये एक इंटरनेशनल इंटेलिजेंस अलायंस है। अब इसमें पांच सदस्य वर्तमान में कौन है तो आप शॉर्ट फॉर्म में नोट कर सकते हैं। ऑस्ट्रेलिया है आपका, इसमें न्यूजीलैंड है, आपका यूके है, then we have Canada is there, और उसी के साथ साथ आपका यूएस भी इसमें पार्ट है। ये पांच देश हैं, Australia, New Zealand, UK, Canada and US, ये पांच देश हैं। और छठवां देश कौन सा होगा? जापान होगा। तो इसका जो एग्जैक्ट आंसर होगा वो क्या होगा आपका? जापान होगा। जापान के बारे में ऑलरेडी हमने डिस्कस कर लिया, इसकी कैपिटल टोक्यो में है, इसका जो करेंसी है वो येन है। अब ये जान लीजिए कि जो फाइव आइज नेटवर्क की इसकी स्थापना कब हुई थी, इसका इस्टेब्लिशमेंट जो है वो आपका कब होता है, तो इसकी इस्टेब्लिशमेंट होती है आपकी फोर्टीन अगस्त 1941 में, ठीक है। कब होता है इसका इस्टेब्लिशमेंट? 14 अगस्त 1941 में इसका इस्टेब्लिशमेंट होता है, यानी कि फोर्टीन ऑफ अगस्त 1941 में इसकी इस्टेब्लिशमेंट होती है। अब ये जानिए कि और भी कुछ फैक्ट्स दिए हुए हैं। ऑस्ट्रेलिया को हमने ऑलरेडी डिस्कस किया, अभी इंडिया को पता ही हमें, और जापान भी डिस्कस कर लेते हैं। ब्रिटेन के बारे में डिस्कस करें तो ब्रिटेन की जो राजधानी है, कैपिटल है, वो लंदन में है, और जो इसकी करेंसी है वो क्या है? पाउंड स्टर्लिंग। इसकी करेंसी क्या है? Pound sterling. हम अपने अगले प्रश्न की तरफ चलेंगे। Which country announced to develop the world's first satellite made up of wood by 2023? किस देश ने 2023 तक लकड़ी के बने दुनिया के पहले उपग्रह को विकसित करने की घोषणा की है? चाइना, जापान, रशिया या अमेरिका? तो इसका जो एग्जैक्ट आंसर होगा वो आपका एक बार फिर से जापान होगा, और जापान ने ये घोषणा किया है। अब इसके पीछे का कारण क्या है कि मान लीजिए जब भी सैटेलाइट जो है वो अंतरिक्ष में जाता है, जब उसका यूज़ हो जाता है, यानी कह लीजिए कि जब वो उसका कार्य संपूर्ण हो जाता है या कार्य कंप्लीट हो जाता है, जो भी उसका वर्क है, तो उसके बाद वो एज अ वेस्ट जो है उसका काफ़ी कचरा कह सकते हैं, जो वेस्ट प्रोडक्ट है वो स्पेस में रहता है। तो अगर वो वुड रहेगा तो वो ऑलरेडी वो जल जाएगा, तो काफ़ी सारी चीज़ें जो उसकी कह सकते हैं एक तरीके से वो ख़त्म हो जाएंगी, बहुत ज़्यादा हानिकारक या डेंजरस वो इन्वायरमेंट के लिए, स्पेस के लिए नहीं रहेगा। ये इसके पीछे एक रीज़न है। अगर चाइना के बारे में बात करें, हमने ऑलरेडी डिस्कस भी किया, फिर एक बार डिस्कस कर लेते हैं। इसकी राजधानी कहाँ पे है? बीजिंग में है, और इसकी जो करेंसी है वो क्या है? रेनमिनबी, ठीक है। इसकी करेंसी क्या है? रेनमिनबी इसकी करेंसी है।
और आगे बात करें रशिया के बारे में तो रशिया की राजधानी कहाँ पे, मॉस्को में, हमने ऑलरेडी डिस्कस किया हुआ है। और यहाँ के जो करेंसी है वो रशियन रूबल है, ठीक है, रशियन रूबल। बात करें अमेरिका के बारे में यानी यूएसए के बारे में बात करें अगर, तो यूएसए के बारे में बात करें तो यहाँ की राजधानी वाशिंगटन डीसी है और यहाँ का जो करेंसी है या मुद्रा क्या है वो आपका यूएसए का डॉलर है, ठीक है। डॉलर की बात की जाती है यहाँ पे एज अ मुद्रा, जब भी बात की जाएगी एज अ करेंसी बात की जाएगी तो वो डॉलर होगा। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, recently PM Narendra Modi has inaugurated AIIMS in which city. यानी बात ये की जा रही है कि हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस शहर में एक नए एम्स अस्पताल की नींव रखी है। तो इसका जो एग्जैक्ट आंसर है वो आपका राजकोट है। राजकोट कहाँ पड़ता है, तो राजकोट कहाँ पड़ता है आपको ये कमेंट बॉक्स में मुझे बताना है कि राजकोट जो है वो किस राज्य में पड़ता है। अहमदाबाद गुजरात में पड़ता है, कोलकाता वेस्ट बंगाल में पड़ता है, लुधियाना आपका कहाँ पे पड़ता है, पंजाब में। लेकिन आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे राजकोट कहाँ पे पड़ता है। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, recently who has been awarded DRDO scientist of the year award. हाल ही में डीआरडीओ के साइंटिस्ट ऑफ द ईयर पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है। प्रश्न हमसे यह पूछा जा रहा है कि वो हाल ही में किसे डीआरडीओ के साइंटिस्ट ऑफ द ईयर पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। तो इसका जो एग्जैक्ट आंसर है वो हेमंत कुमार पांडे जी हैं। और ये जान लीजिए कि इनके किस कार्य के लिए दिया गया है, तो इन्होंने चिकित्सा के रूप में वो स्पेशली हर्बल मेडिसिन के क्षेत्र में जो है वो बहुत इन्होंने कार्य किया हुआ है। इनके जो भी कंट्रीब्यूशन है वो बहुत ही रिमार्केबल कंट्रीब्यूशन, इसलिए इन्हें डीआरडीओ ने अपना scientist of the year award दिया हुआ है। आगे चलते हैं, के सिवन जी के बारे में जान लेते हैं। ये वर्तमान में इसरो के चेयरमैन हैं और इसरो का फुल फॉर्म क्या होता है आप सबको पता होगा, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन। इसकी स्थापना कब हुई थी? इसकी स्थापना होती है आपकी 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर में, ठीक है, फिफ्टींथ ऑफ अगस्त 1969 में इसकी इस्टेब्लिशमेंट होती है। और ये भी आप जान के रखिए, ये डीआरडीओ के वर्तमान में अध्यक्ष कौन है, तो जी सतीश रेड्डी जी, ठीक है, कौन है, जी सतीश रेड्डी जी जो है वर्तमान में क्या है इसके डीआरडीओ के चेयरमैन हैं, ये आपको जानना जरूरी है। और डीआरडीओ की इस्टेब्लिशमेंट कब हुई थी, इसकी स्थापना कब हुई थी, तो वो हुई थी उन्नीस सौ अंठावन में, ठीक है, यानी कि 1958 में डीआरडीओ की इस्टेब्लिशमेंट हुई थी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, DRDO and Indian Navy successfully tested India's first air drop container under which name. हाल ही में डीआरडीओ और भारतीय नौसेना ने जिस एयर ड्रॉप कंटेनर का सफल परीक्षण किया है उसका नाम क्या है, तो इसका जो एग्जैक्ट नाम है वो आपका है शायक एनजी। ये बस आपको जान के रखना है, इससे रिलेटेड बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस आपसे नहीं पूछे जाएंगे, बट नाम आपसे पूछा जा सकता है। हम अपने अगले प्रश्न पे चलते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, recently which country sorry which ministry has launch the digital ocean application. हाल ही में किस मंत्रालय के द्वारा डिजिटल ओशन एप्लीकेशन को लॉन्च किया गया है। होता था क्या पहले कि जब भी हमें ओशंस के बारे में जानकारी चाहिए होती थी तो हमें अलग अलग वेबसाइट पे जाना पड़ता था, अलग अलग जगहों पे जाके सर्च करना पड़ता था। तो ये हुआ, एक मंत्रालय ने, मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस ने ये निर्णय लिया, ये डिसीजन लिया कि क्यों ना इसको एक जगह पे हम ला दें, यानी एक प्लेटफॉर्म पे ला देंगे तो वहाँ से लोगों को जो भी इंफॉर्मेशन चाहिए, इंक्वायरी चाहिए, जो भी है उसमें उसको एक्सेस करने में काफ़ी आसानी होगी, बहुत ही ईजी ईजिली लोग उसको एक्सेस कर पाएंगे। तो इसके लिए क्या किया गया, डिजिटल ओशन एप्लीकेशन ला दिया गया। और किस मिनिस्ट्री ने इसको लेके आया हुआ है, तो वो मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस ने लेके आया हुआ है। इसके जो मिनिस्टर ऑफ स्टेट हैं वो कौन है, वाई एस चौधरी जी हैं। फाइनेंस मिनिस्ट्री की बात की जाए, निर्मला सीतारमण जी इसकी वर्तमान में क्या हैं, वित्त मंत्री हैं, यानी उनके पास फाइनेंस मिनिस्ट्री का पूरा पूरा चार्ज है। होम मिनिस्ट्री की बात करें तो अमित शाह जी के पास जो है वो गृह मंत्रालय यानी होम मिनिस्ट्री का पूरा पूरा चार्ज, यानी यूँ कहें कि वो भारत के गृह मंत्री हैं और निर्मला सीतारमण जी जो है वो भारत की वित्त मंत्री हैं। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, recently the highest meteorological centre of India has been established in which state. प्रश्न ये पूछा जा रहा है कि हाल ही में भारत के सबसे ऊंचे मौसम विज्ञान केंद्र की स्थापना किस राज्य में की गई? तो इसका जो एग्जैक्ट आंसर होगा वो आपका लद्दाख होगा। लद्दाख में की गई इसकी स्थापना। और ये जान लीजिए और भी फैक्ट्स इससे रिलेटेड, हिमाचल प्रदेश की राजधानी कहाँ पे है? तो हिमाचल प्रदेश की जो शिमला है, शिमला इसकी क्या है, समर कैपिटल है, ठीक है, यानी गर्मी के मौसम में, यानी एस से शिमला और एस से समर, वहाँ पे राजधानी रहती है शिमला में। और जो विंटर सीजन आता है तो ये धर्मशाला में हो जाता है, ठीक है। ये जो है डी डब्ल्यू, ठीक है, डी डब्ल्यू आप करके याद रख सकते हैं। धर्मशाला जो ये विंटर कैपिटल है यहाँ की। और ये जान लीजिए कि वर्तमान में वहाँ के मुख्यमंत्री कौन है, जयराम ठाकुर जी हैं। और इसी के साथ ये भी आप जानिए कि गवर्नर कौन है, राज्यपाल कौन है, तो राजेंद्र विश्वनाथ अर्लेकर जी जो हैं वहाँ के गवर्नर हैं, राजेंद्र विश्वनाथ अर्लेकर जी। अगले पॉइंट की तरफ चलते हैं। सिक्किम हमें यहाँ पे दिख रहा है। सिक्किम की राजधानी कहाँ है, गंगटोक है। सिक्किम की राजधानी कहाँ है, गंगटोक है। और इसी के साथ साथ आप ये भी जानिए कि वहाँ के वर्तमान में यूँ कहें कि मुख्यमंत्री कह लें या फिर इंग्लिश में चीफ मिनिस्टर कह लें, तो वो कौन है, प्रेम सिंह तमांग, ठीक है, पीएसटी करके इन्हें आप याद रख सकते हैं। प्रेम सिंह तमांग जो है वहाँ के वर्तमान में चीफ मिनिस्टर या मुख्यमंत्री हैं। गवर्नर कौन है, तो गवर्नर जी से गवर्नर होता है यानी राज्यपाल, और जी से ही गंगा प्रसाद जी होते हैं, ठीक है, यानी जी से गवर्नर और जी से गंगा और प्रसाद जी, यानी कि ये वहाँ के वर्तमान में राज्यपाल या गवर्नर हैं। ऐसे करके आप याद रख सकते हैं। उत्तराखंड के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। हाल ही में वहाँ के नए मुख्यमंत्री बने हैं पीएसडी, ठीक है, यानी कि पुरस्कार सिंह धामी, ठीक है, पीएसडी आप करके याद रख सकते हैं। और वहाँ के गवर्नर कौन है, तो गवर्नर वहाँ की बेबी रानी मौर्य, ठीक है। उत्तराखंड की गवर्नर कौन है, तो वो है आपकी Baby Rani Maurya, B R M, Baby Rani Maurya, ठीक है। इससे चीज़ें क्लियर हुई हैं आपको। शॉर्ट फॉर्म में याद रखेंगे तो एज अ ये कह सकते हैं कि आपको बिल्कुल आसान वे में, बिल्कुल सिंपल वे में ये आपको चीज़ें याद रहेंगी अगर आप याद कर पाते हैं तो। अदरवाइज़ अगर आप फुल नेम आपको ज़्यादा सूटेबल लगता है, ज़्यादा ईजी लगता है याद करना, तो आप वैसे ही याद रख सकते हैं। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है हमसे, India is starting a new passenger train with which country. हमसे प्रश्न ये पूछा जा रहा है कि भारत किस देश के साथ एक नई पैसेंजर ट्रेन चलाने जा रहा है या यात्री ट्रेन चलाने जा रहा है। पाकिस्तान के साथ, बांग्लादेश, नेपाल एंड चाइना। तो जिसका एग्जैक्ट आंसर होगा वो आपका एक बार फिर से जो है वो बांग्लादेश होगा। ये इसके पहले भी इस देश के साथ दो ट्रेनें चलती हैं, एक का नाम है बंधन एक्सप्रेस और एक का नाम है मैत्री एक्सप्रेस, ठीक है। एक का नाम है बंधन एक्सप्रेस और दूसरे का नाम है मैत्री एक्सप्रेस।
और आप काफ़ी सारे फैक्ट्स हमने डिस्कस कर रहे हैं बांग्लादेश से रिलेटेड। पाकिस्तान से बात करें तो पाकिस्तान से रिलेटेड फैक्ट में ये आ जाएगा कि उसकी कैपिटल कहाँ पे है, इस्लामाबाद में है। उसका करेंसी क्या है, तो करेंसी वहाँ की क्या है, पाकिस्तानी रुपया कह लें या पाकिस्तानी रुपीज़ कह लें, ठीक है, रुपी कह सकते हैं। और उसके आगे फैक्ट्स बहुत कुछ नहीं डिस्कस करने हैं, ऑलरेडी नेपाल हमने डिस्कस कर लिया है, चाइना भी हमने डिस्कस कर लिया हुआ है। आगे चलते हैं, हमारा अगला क्वेश्चन है who has become the first female umpire in men's test cricket. यानी हमसे प्रश्न ये पूछ रहा है कि first female umpire in men's test cricket कौन है, यानी कि पुरुष के टेस्ट क्रिकेट में पहली महिला अंपायर कौन बनी है। तो इसका जो एग्जैक्ट आंसर है वो सीधे क्या होगा, हम डायरेक्टली आंसर पर चलते हैं, क्लेयर पोलोशॉक, ठीक है। क्लेयर पोलोशॉक जो है ये कहाँ की रहने वाली हैं, तो रहने वाली हैं ऑस्ट्रेलिया के, ठीक है, ये रहने वाली हैं आपकी ऑस्ट्रेलिया की रहने वाली हैं। और ये किस मैच में ये अंपायरिंग की थी, तो इन्होंने किया था India versus India versus Australia, ठीक है, इंडिया वर्सेस ऑस्ट्रेलिया। वो मैच कब हुआ था, क्रिकेट मैच कब हुआ था, ये भी आप जान सकते हैं। तो ये हुआ था आपका जनवरी 2021 में, ठीक है। वो थर्ड टेस्ट सीरीज़ का वो सॉरी जो सीरीज़ था उसका वो थर्ड टेस्ट मैच था, ये आपको जानना ज़रूरी है या जस्ट फॉर अ नॉलेज भी आपको जानना चाहिए इस बात को। आगे चलते हैं, हमारा फिफ्टी एट क्वेश्चन है, Which Indian armed force has formed a major general led human rights cell for transparency and probity? हाल ही में किस भारतीय सशस्त्र बल ने पारदर्शिता और प्रोबिटी का मतलब होता है सत्यनिष्ठा या कह लें ईमानदारी के लिए एक मेजर जनरल के नेतृत्व वाले ह्यूमन राइट यानी कि मानव अधिकार सेल का गठन किया है। इसका जो एग्जैक्ट आंसर होगा वो आपका होगा इंडियन आर्मी ने। किसने किया है? इंडियन आर्मी ने इसको किया है। और देखिए जनवरी 2021 में इसको जो है वो बात इसकी करी गई है, इसकी इसका गठन किया गया है। जो मानव अधिकार सेल है, ह्यूमन राइट सेल है, और उसके जो नेतृत्वकर्ता होंगे वो कौन होंगे, एक मेजर जनरल रैंक के, यानी कि एक मेजर जनरल रैंक के अधिकारी होंगे, ऑफिसर होंगे। और किसको नियुक्त किया गया है, तो जो फर्स्ट हेड हैं इसके कौन हैं, वो हैं मेजर जनरल गौतम चौहान, ठीक है, मेजर जनरल एम जी जी सी, ठीक है, एम जी जी सी, यानी कि मेजर जनरल गौतम चौहान जो है इसके वो पहले हेड नियुक्त किए गए हैं या अपॉइंट किए गए हैं। अब हमने अपने अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, Indian army chief Manoj Mukund Naravane was awarded the guard of honour by which country. हमसे प्रश्न ये पूछ रहा है कि हाल ही में भारतीय सेना प्रमुख एम एम नरवणे को किस देश द्वारा गार्ड ऑफ ऑनर से सम्मानित किया गया है? Was it Qatar, was it Bahrain, was it North Korea और it was South Korea. So the correct answer would be South Korea. अब अगर ऑप्शन में आपको नेपाल भी दिख जाए तो नेपाल भी आप टिक कर सकते हैं, क्योंकि नेपाल ने भी इन्हें गार्ड ऑफ ऑनर दिया हुआ है। तो ये देखिए आपको इंडियन आर्मी चीफ कौन है हमारे वर्तमान में, ये भी आपको एक फैक्ट इस क्वेश्चन से मिल गया कि मनोज मुकुंद नरवाने हैं। अब एयर चीफ कौन है? तो धनोआ जी हैं। इसी के साथ साथ आप मुझे बताएंगे नेवी के चीफ कौन है, यानी इंडिया के नेवी के, इंडियन नेवी के प्रमुख या चीफ कौन है इस समय वर्तमान में। कमेंट बॉक्स में आपको लिख के बताना होगा। अब आइए कुछ और फैक्ट देख लेते हैं। कतर की राजधानी आप सबको पता होना चाहिए दोहा है। कहाँ है राजधानी इसकी? दोहा है। और यहाँ का जो करेंसी है वो कतरी रियाल है, ठीक है। वो क्या है आपका? कतरी रियाल है, यह भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है। कतरी रियाल, ठीक है, कतरी रियाल यहाँ की करेंसी है। और बात करें बहरीन की, तो बहरीन की मैंने ऑलरेडी कैपिटल बता के रखा हुआ है, चीज़ें डिस्कस हुई थी। तो बहरीन का जो कैपिटल है वो कहाँ है? मनामा में है, ठीक है। मनामा इसकी कैपिटल है। और बहरीनी दियार यहाँ की, सॉरी बहरीनी दिनार जो है यहाँ की क्या है, आ, वो आपकी करेंसी क्या है? बहरीनी दिनार, ठीक है। ये भी आपको जानना ज़रूरी है, एग्जाम में आपसे क्वेश्चन ऐसे पूछे जा सकते हैं। तो बहरीनी दिनार जो है यहाँ की करेंसी है। नॉर्थ कोरिया की बात करें तो नॉर्थ कोरिया की जो राजधानी है वो प्योंगयांग सिटी में है। कौन सी है? प्योंगयांग सिटी में है। और यहाँ के जो यूँ कहें कि करेंसी या मुद्रा है वो नॉर्थ कोरियन वोन है, ठीक है। इसकी वोन की स्पेलिंग आपकी ये होगी, ठीक है। नॉर्थ कोरियन वोन की स्पेलिंग आपको ये होगी, नॉर्थ कोरियन और वोन। उसी के साथ साथ बात करें साउथ कोरिया की, तो साउथ कोरिया यानी दक्षिणी कोरिया, यहाँ की राजधानी कहाँ है? सियोल, आप सबको पता भी होगा, सियोल है। और ये भी फैक्ट आपको जानना जरूरी है कि यहाँ की करेंसी क्या है, तो यहाँ की करेंसी क्या है वो आपकी साउथ कोरियन वॉन है, ठीक है। साउथ कोरियन वॉन जो है यहाँ की आपकी करेंसी है, ये भी आपको पता होना चाहिए। एक इंपॉर्टेंट फैक्ट आप मुझे ये भी बताएंगे कि नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया को, इन दोनों को कौन डिवाइड करता है, कौन सी पैरेलल लाइन है जो इन्हें डिवाइड करती है, ये भी आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। आगे चलते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। हमारा अगला प्रश्न है, recently which ministry has launched Saksham campaign to spread awareness about green energy. हाल ही में किस मंत्रालय ने हरित ऊर्जा के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए सक्षम अभियान शुरू किया है? क्या वह मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस है, यानी कि भूविज्ञान या पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय है, petroleum and natural gas ministry है, या फिर वो ministry of commerce and industry है, मिनिस्ट्री ऑफ रिन्यूएबल एनर्जी है। तो जो इसका एग्जैक्ट आंसर होगा वो क्या होगा आपका? Ministry of petroleum and natural gas will be the exact and correct answer of this question. यानी कि वर्तमान में जो ये मिनिस्ट्री ऑफ पेट्रोलियम है या और पेट्रोलियम एंड नेचुरल गैस है, इसने एक मुहिम लॉन्च किया हुआ है और उस मुहिम का नाम क्या है, तो वो सक्षम है, जिससे कि लोगों के बीच में ग्रीन एनर्जी के बारे में एक जागरूकता फैल सके। जैसा कि हमें पता है कि ये सारे जो भी सोर्सेज हैं हमारे, वो सारे जैसे कि आपके पेट्रोलियम हुए, डीजल हुए, सारे कहीं ना कहीं एक नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेज हैं और वो ख़त्म होंगे ही होंगे, तो इसलिए जागरूकता फैलाना बहुत ही ज़रूरी है। बात करें अगर अर्थ साइंस की, तो मैंने ऑलरेडी बात किया हुआ है आपसे कि इसके जो मिनिस्टर ऑफ स्टेट हैं वो एक चौधरी जी हैं, वाई एस चौधरी। और इसी के साथ साथ अगर बात की जाए कॉमर्स एंड इंडस्ट्री के, तो पीयूष गोयल जी इसके मंत्री हैं। और रिन्यूएबल एनर्जी की अगर बात करी जाए तो रिन्यूएबल एनर्जी के कौन मिनिस्टर हैं, इसका पूरी मिनिस्ट्री का नाम है ministry of new and renewable energy, तो वो कौन है, राजकुमार सिंह जी, जो इसके क्या हैं, मिनिस्टर हैं। तो ये सारे फैक्ट रहे और अभी तक हम इस सीरीज़ में साठ क्वेश्चन डिस्कस कर चुके हैं। मेरा आप सबसे रिक्वेस्ट होगा, ये मेरी अपील होगी कि जो भी क्वेश्चंस आपसे पूछे जा रहे हैं वो आप ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिखें, क्योंकि चीज़ों को आप जितनी बार लिखेंगे, जितनी बार उसके गो थ्रू करेंगे, उसके साथ जाएंगे, उसको पढ़ेंगे, वो सारी चीज़ें आपको और क्लियर होंगी। तो तब तक के लिए खुश रहिए, पढ़ते रहिए और आप सब बिल्कुल टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, पूरी टीम आपके साथ लगी हुई है। तब तक के लिए बाय बाय।